नमस्कार, मैं हूं Pankaj Mathpal, certified financial planner, और आज मैं फिर एक बार आया हूं आपके सामने आपके सवालों के जवाब लेकर। और शुरू करते हैं ये सवाल जवाब का सिलसिला। लेते हैं पहला सवाल जो पूछा है आकांक्षा शर्मा माहेश्वरी ने। आकांक्षा जी का सवाल ये है कि उन्हें पाँच से छः लाख रुपए इन्वेस्ट करने हैं और वो इन पैसों को सिक्स मंथ के लिए Liquid Funds में इन्वेस्ट करना चाहती हैं। और आकांक्षा जी पूछ रही हैं कि क्या उन्हें इस पर फिक्स्ड डिपॉजिट के मुकाबले बेटर रिटर्न्स मिल सकते हैं। तो आकांक्षा जी देखिए, Mutual Funds में रिटर्न्स गारंटीड नहीं होते हैं, लेकिन इस वक्त पर हम राइजिंग इंटरेस्ट रेट साइकिल में हैं और उम्मीद है कि डेट फंड्स आने वाले समय में अच्छे रिटर्न्स देंगे। लेकिन यदि आप सिक्स मंथ के लिए इन्वेस्ट करना चाहती हैं तो मेरा सजेशन होगा कि Liquid Funds के मुकाबले आप अल्ट्रा शॉर्ट ड्यूरेशन फंड्स में इन्वेस्ट करें, क्योंकि आपका investment होराइजन सिक्स मंथ के आसपास है। तो इसलिए मैं आपको इस कैटेगरी में इन्वेस्ट करने की सलाह दे रहा हूं और मैं आपको कुछ schemes के नाम भी बता देता हूं। ICICI Prudential ultra short term fund, Nippon India ultra short duration fund और Aditya Birla Sun Life regular saving fund. ये तीन फंड्स हैं, आप इसमें अपने पैसों को डिवाइड करके इन्वेस्ट कर सकती हैं या फिर किसी एक या दो schemes में भी इन्वेस्ट किया जा सकता है। हालांकि आजकल बैंक के फिक्स्ड डिपॉजिट के इंटरेस्ट रेट भी बढ़ गए हैं और स्पेशली स्मॉल Finance बैंक्स जैसे कि इक्विटास स्मॉल Finance बैंक या फिर एयू स्मॉल Finance बैंक, इस तरह के स्मॉल Finance बैंक्स के रेट ऑफ इंटरेस्ट भी पब्लिक सेक्टर बैंक्स या फिर प्राइवेट बैंक्स के मुकाबले बेहतर हैं। बढ़ते हैं आगे, लेते हैं अगला सवाल जो पूछा है किशोर ने। किशोर जी का सवाल यह है कि पिछले दो साल में Mutual Funds की एनएवी ऑलमोस्ट सेम है और आ, अगर एसआईपी कुछ समय के लिए बंद कर दी जाए क्योंकि मार्केट अभी काफ़ी ऊपर जा चुका है और फिर जब मार्केट 500 पॉइंट गिरेगा तब लमसम इन्वेस्ट किया जाए तो क्या ये सही रहेगा? किशोर जी, मैं आपको ऐसी सलाह नहीं दूंगा। मेरी राय ये है कि आप अपनी एसआईपी को जारी रखें और एसआईपी में लंबे समय में यही फ़ायदा होता है कि जब मार्केट ऊपर जाता है तो उस वक्त थोड़ी यूनिट्स कम मिलती हैं, लेकिन जब मार्केट नीचे आता है तो यूनिट्स ज़्यादा मिल जाती हैं। लेकिन यदि आप इंतज़ार करते रहेंगे कि मार्केट नीचे आएगा और उसके बाद आप investment करेंगे तो बिलीव मी ऐसा हो नहीं पाता। जब मार्केट 500 पॉइंट गिरता है तब लगता है कि आप 500 पॉइंट और गिरेगा। और दूसरी बात यह है कि ये कहना भी बहुत मुश्किल है कि क्या सच में आ, मार्केट 500 पॉइंट गिरेगा, क्योंकि मुझे याद है कि कोविड के दौरान 2020 में, मार्च 2020 में आ, मार्केट में काफ़ी गिरावट आई थी और उस वक्त ऐसा लगा था कि अभी मार्केट में और गिरावट आएगी, लेकिन देखा यह गया कि उसके बाद एकदम से सिचुएशन चेंज हो गई और हमने देखा कि 2020-2021 में मार्केट ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। तो इसलिए मार्केट को टाइम करना सही नहीं है, इसके बजाय आप स्टैगर्ड मैनर में एसआईपी के जरिए इन्वेस्ट करते रहें, लंबे समय में आपको इसका फायदा मिलेगा। और अब लेते हैं अगला सवाल। ये सवाल जिन्होंने पूछा है उनका रियल नेम यहाँ पर नहीं मेंशन्ड है आ, और चैनल का नाम है केमिकल टेक्नोलॉजी और इनका सवाल है पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड को लेकर। उन्होंने पूछा है कि पिछले एक साल में पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड ने अच्छा परफॉर्म नहीं किया है और जानना चाहते हैं कि इसमें बने रहें या फिर निकल जाएं। तो मेरी सलाह आपको यह है कि आप इसमें बने रहें। पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड एक well diversified flexi cap fund है और इसका इस वक्त मेजर एक्सपोजर जो है वो लार्ज कैप स्टॉक्स में है। तो पिछले एक साल में मार्केट काफ़ी वॉलेटाइल रहा और स्पेशली क्योंकि इस फंड का एक्सपोजर इंटरनेशनल स्टॉक्स में है और हमने देखा कि ऐसे स्टॉक्स जो कि यूएस में लिस्टेड हैं या यूएस की कंपनीज हैं वहां पर गिरावट ज़्यादा देखी गई। और जब पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड दूसरे फ्लेक्सी कैप फंड्स के मुकाबले बेहतरीन परफॉर्म कर रहा था तो उसकी वजह भी ये थी कि उस वक्त पर इंटरनेशनल स्टॉक्स डोमेस्टिक स्टॉक्स के मुकाबले बेटर परफॉर्म कर रहे थे और इस स्कीम के पोर्टफोलियो में इंटरनेशनल एक्सपोजर होना इस स्कीम की परफॉर्मेंस के लिए फायदेमंद साबित हो रहा था। तो यदि आपका investment होराइजन लॉन्ग टर्म है तो मेरे हिसाब से आपको यहां से निकलने की जरूरत नहीं है। अब अगला सवाल जो मैं ले रहा हूं ये पूछा है नरेश पाल जी ने और इनका सवाल इंश्योरेंस पॉलिसी को लेकर है। इनका सवाल यह है कि होम लोन लेते समय जब बैंक आपको इंश्योरेंस पॉलिसी भी बेचते हैं, अक्सर देखा जाता है कि बैंक्स लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी देते हैं और उसका मकसद ये होता है कि यदि अनफॉर्चुनेटली लोन टर्म के दौरान बोरोवर की डेथ हो जाती है तो उस केस में उस बोरोवर की फैमिली को रिपेमेंट करने में कोई दिक्कत ना हो और इंश्योरेंस पॉलिसी का जो क्लेम मिलेगा उस क्लेम से जो आउटस्टैंडिंग है लोन की वो रिपे की जा सके। अब आपका सवाल यह है कि क्या ये पॉलिसी बीच में बंद की जा सकती है। पहली बात तो ये समझना बहुत जरूरी है कि क्या आपने सिंगल प्रीमियम पॉलिसी ली है या फिर रेगुलर प्रीमियम पॉलिसी ली हुई है। अक्सर बैंक्स क्या करते हैं, जब आप लोन लेते हैं तो आपको सिंगल प्रीमियम पॉलिसी देते हैं, यानी कि यदि आपने 20 साल का लोन लिया है तो पॉलिसी का टर्म भी 20 साल का होगा, लेकिन उसका जो प्रीमियम है वो एक लमसम में ले लिया जाता है। और अक्सर बैंक क्या करते हैं, उस प्रीमियम को भी आपके लोन में जोड़ देते हैं। तो मान लीजिए कि आपने 25 लाख का लोन लिया और आपका जो प्रीमियम था वो 1 लाख रुपए था, तो 1 लाख रुपया भी आपको लोन के रूप में दे दिया जाएगा। तो मतलब कि यदि आपका लोन 25 लाख का था तो वो 26 लाख हो जाएगा इस उदाहरण के तौर पर यदि एक लाख का प्रीमियम है। तो जो इंश्योरेंस का प्रीमियम है वो तो एक लमसम में पे हो जाता है, लेकिन क्योंकि वो अमाउंट लोन में जुड़ गया है तो इसका मतलब विद इंटरेस्ट आप उस अमाउंट को रिपे करते रहेंगे। तो यदि आपका लोन अभी चल रहा है तब तो आपको पॉलिसी सरेंडर करने के बारे में सोचना भी नहीं चाहिए, लेकिन यदि 20 साल का लोन आपने 10 साल में ही मान लीजिए पूरा कर दिया है और अब आप सोच रहे हैं कि आपको इंश्योरेंस की जरूरत नहीं है, तो ऐसे में आपको चेक करना होगा कि आपकी पॉलिसी के टर्म्स एंड कंडीशंस क्या हैं। यदि ऐसी कंडीशन है कि आप पॉलिसी बीच में सरेंडर कर सकते हैं और प्रोराटा बेसिस पर आपका बचा हुआ प्रीमियम आपको वापस मिल सकता है, तो ऐसे में यह संभव हो पाएगा कि कुछ प्रीमियम आपको वापस मिल जाए। अदरवाइज सिंगल प्रीमियम पॉलिसी में पॉलिसी सरेंडर करने का ऑप्शन अवेलेबल नहीं होता है। लेकिन रेगुलर प्रीमियम पॉलिसी के केस में जहां पर आप एवरी सिक्स मंथ या एवरी ईयर प्रीमियम पे करते हैं, वहां पर किसी भी वक्त पर यदि आपको ऐसा लगता है कि अब आपको लाइफ इंश्योरेंस की जरूरत नहीं है तो आप आगे का प्रीमियम भरना बंद कर सकते हैं, तो ऑटोमेटिकली आपके जो पॉलिसी के बेनिफिट्स हैं वो स्टॉप हो जाएंगे। लेकिन ध्यान रहे कि जब आप लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी बाय करते हैं, चाहे आप लोन के साथ ले रहे हो, इसका मतलब ये नहीं है कि यदि आपने टाइम से पहले लोन रिपे कर दिया तो आपका इंश्योरेंस जो कवर है वो खत्म हो जाएगा। हो सकता है कि आपको होम लोन के रिपेमेंट के लिए इंश्योरेंस की जरूरत ना हो, बट अदरवाइज आप चाहते हो कि आपका एक टर्म इंश्योरेंस रहे, तो ऐसे में यदि लोन रिपे भी हो गया है और आपका अदरवाइज इंश्योरेंस कवर जो है वो बहुत बड़ा नहीं है, तो आप लोन रिपे करने के बाद भी इंश्योरेंस पॉलिसी को कंटिन्यू कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे कि यदि बैंक ने वो इंश्योरेंस पॉलिसी अपने फेवर में असाइन की हुई है, असाइनमेंट का मतलब ये होता है कि उस पॉलिसी के जो भी बेनिफिट्स हैं वो पॉलिसी होल्डर के फैमिली मेंबर्स को मिलने के बजाय बैंक को मिलेंगे। लेकिन यदि लोन पूरा रीपे हो गया है तो आप उस पॉलिसी को अपने फेवर में रीअसाइन करा सकते हैं और वहां पर नॉमिनी अपॉइंट कर सकते हैं। और अब लेते हैं आज का आखिरी सवाल जो पूछा है मुरेश्वर जी ने। मुरेश्वर जी का सवाल इक्विटी सेविंग्स फंड को लेकर है। इक्विटी सेविंग्स फंड की जो कैटेगरी है बेसिकली ये हाइब्रिड फंड्स की कैटेगरी है, लेकिन यहाँ पर investment इक्विटी और डेट के अलावा आर्बिट्राज में भी होता है और इसलिए यहाँ पर इक्विटी का टैक्सेशन अप्लाई होता है। तो आपका सवाल दो स्कीम्स को लेकर है, एक टाटा इक्विटी सेविंग्स फंड और दूसरा है HDFC equity savings fund. HDFC equity savings fund मेरे हिसाब से एक अच्छा फंड है, यहाँ पर आप बने रह सकते हैं। लेकिन टाटा इक्विटी सेविंग्स फंड की जो परफॉर्मेंस रही है और इस वक्त पर जिस तरह का पोर्टफोलियो है, उसको देखते हुए आ, मेरी सलाह ये होगी कि आप इस स्कीम से किसी दूसरी बेटर परफॉर्मिंग स्कीम में स्विच कर सकते हैं। और इस कैटेगरी में मेरी चॉइस की स्कीम्स रहेंगी कोटक इक्विटी सेविंग्स फंड और ICICI Prudential equity savings fund. तो मुझे उम्मीद है ये जानकारी जो मैंने आपके साथ शेयर की, आपके सवालों के उत्तर दिए, वो सब आपको ठीक से समझ में आए होंगे और जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलें और आपका कोई भी सवाल या सुझाव हो तो आप कमेंट बॉक्स में पोस्ट कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी। Thank you. जय हिंद। Mutual Fund निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। योजना से संबंधित सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।